नमस्कार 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 दोस्तों, मैं niklesh Jain Hindi ChessBase India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, आप सभी को फीडे विश्व कप का वो क्वार्टर फाइनल मुकाबला याद होगा जब भारत के विदित गुजराती के सामने अजरबैजान के निजत Abasov थे। सबको उम्मीद थी कि विदित जिस शानदार फॉर्म में चल रहे थे, नेपोमिन्सी को हरा करके वो क्वार्टर फाइनल में पहुंचे थे, तो ऐसा लग रहा था कि सेमीफाइनल में उनका पहुंचना बस एक औपचारिकता है। लेकिन Abasov ने विदित को हरा करके सेमीफाइनल में जगह बना ली और विदित विश्व कप से बाहर हो गए। उस समय तो ऐसा लगा कि विदित के कैंडिडेट पहुंचने का सपना एक बार फिर टूट गया। हालांकि विदित ने उसके बाद जोरदार वापसी की, फीडे ग्रैंड स्विस जीत करके धमाके के साथ जोरदार अंदाज में फीडे कैंडिडेट्स में जगह बना ली। लेकिन Abasov के साथ मुकाबला जो है विदित का उसके बाद हुआ नहीं। तो अब जब चूंकि अजरबैजान में Vugar Gashimov मेमोरियल खेला गया तो इसमें Abasov को भी जगह मिली, विदित भी खेले। दोनों के बीच कुल तीन मुकाबले हुए। रैपिड में एक मुकाबला दोनों के बीच ड्रॉ रहा, जबकि ब्लिट्ज में दो ऐसे मुकाबले हुए जहां पे विदित ने बड़ी ही आसानी से Abasov को जो है पराजित किया। तो उसमें से एक मैच मैं अभी आपको दिखाने जा रहा हूं जिसमें विदित सफ़ेद मोहरों से खेल रहे थे और आप देखेंगे कि कैसे इस मैच में एक प्रकार से कहीं ना कहीं वो जो टीस होती है ना आपके अंदर कि आप एक महत्वपूर्ण मुकाबले में हारे थे, उसको विदित ने जो है बराबर किया। तो मैच देखते हैं। डी फोर से शुरुआत ही, विदित सफ़ेद मोहरों से खेल रहे थे। Abasov ने खेला नाइट एफ सिक्स, विदित खेलते हैं यहाँ पर C four, E six, knight C three, bishop B four. तो निम्जो इंडियन ओपनिंग यहाँ पे हुई। विदित ने खेला normal E three, D five, यहाँ पर ए थ्री करके बिशप को चैलेंज किया, bishop C three, pawn C three, castling, तो C into D five white यहाँ पे खेलता है, into D five and now bishop D three. आप नॉर्मल अपना डेवलपमेंट करना शुरू करते हैं और बेसिकली आप जानते हैं कि सामने वाले ने आपको एक बिशप दिया हुआ है, तो वाइट के पास एक डबल बिशप पेयर है। कभी भी अगर ये पॉन आगे जाएगा, एक्सचेंज होता है, तो ये दोनों बिशप बहुत डेंजरस हो सकते हैं टुवर्ड्स द किंग. खैर ओके, तो यहाँ पर Abasov सेंटर को चैलेंज करते हैं, जो विदित का एक बहुत ही कॉन्क्रीट मजबूत सेंटर नजर आता है। खैर विदित यहाँ पर नाइट ई टू खेलते हैं, वो बोलते हैं आपको रिस्पॉन्स करिए जो करना है। बी सिक्स आता है, कैसलिंग, रुक ई एट, एफ थ्री खेलते हैं यहाँ पर। ये बहुत ही कॉमन मूव है निम्जो इंडियन में कि आप ई फोर करने के लिए जो है तैयारी करते हैं एफ थ्री के थ्रू। बिशप ए सिक्स, और ये वो पोजीशन है जहाँ पर ब्लैक बोलता है कि हम आपके पास डबल बिशप नहीं रहने देंगे। ओके, यहाँ पर विदित एक्सचेंज करते हैं B A six, knight A six, लेकिन बदले में उनको क्वीन डी थ्री का एक टेम्पो मिलता है, नाइट सी सेवन पे जाता है। और इस पोजीशन पे एक्चुअली विदित ने एक अच्छा मूव खेला, सबसे पहले D C five, B C five and then C four. अब द आइडिया ये है कि अगर आप ये सी फोर को मारने जाते हैं तो डेफिनेटली जो है एंड गेम में वैसे भी आपको यहाँ पे प्रॉब्लम जो है वो जाने वाला है, क्योंकि ये पॉन आपका ख़राब हो चुका है और इस पर टारगेट बनेगा आइसोलेटेड पॉन पे।
तो सी फोर बहुत अच्छी चाल थी, इससे ना सिर्फ ये पॉन स्ट्रक्चर डैमेज हुआ जो कि हैंगिंग था, बट एक मजबूत पॉन स्ट्रक्चर बन रहा था ब्लैक के लिए। दूसरा, बिशप के लिए इस डायगोनल में खेलने की संभावनाएं जो हैं वो बन गई। ओके, रुक बी एट खेला उन्होंने, तो बिशप बी टू को तो उन्होंने बोला कि नहीं फिलहाल अभी तो नहीं खेल सकते आप। खैर विदित ने बोला ठीक है पोजिशनल वीकनेस करते हैं पहले, C into D five, knight into D five, और चुपचाप यहाँ पर पहले खेलते हैं ई फोर, नाइट हटता है B six, and then Vidit खेलते हैं queen C two, simple target यहाँ पर सी फाइव के पॉन पर। Okay, queen E seven, so bishop B two. अब चूंकि क्वीन भी सी टू पे आ चुका है तो बिशप बी टू भी यहाँ पर सेफ है। नाइट एफ डी फाइव यहाँ पर खेला Abasov ने, और एक्चुअली में क्या था कि अगर यहाँ पर आप मारने जाते हो तो डेफिनेटली ब्लैक की गेम में वापसी हो जाएगी, और ये पोजीशन जो है हम यहाँ पे देखें तो करीब करीब जो है इक्वल हो जाएगी, बिकॉज आपका डी फाइव का पॉन मरेगा। आप सी फाइव यहाँ पर रिकवर कर भी लेते हैं तो आप देखेंगे कि रुक इन टू यहाँ पर बी टू आ रहा है, and then rook into D five, और पोजीशन करीब करीब इक्वल हो गई है। बल्कि ब्लैक थोड़ा सा बेटर दिखता है बिकॉज यहाँ पे आप देख सकते हो कि इनकी एंट्री यहाँ पे हो सकती है। खैर एनीवे नाइट जी थ्री यहाँ पे खेला। Vidit ने बोला कि मुझे कोई रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं है, मेरे पास तो पोजिशनल सॉलिड, और यही Vidit की खूबसूरती रहती है। यहाँ पर शायद बेटर मूव होता नाइट ई थ्री खेलना, हालांकि Vidit के पास क्वीन सी थ्री अवेलेबल होता विद द चेकमेट थ्रेट, और यहाँ पर आप क्वीन अगर आप एफ एट खेलेंगे यहाँ पर, so queen into E three अगर आप खेलोगे तो यहाँ पे एक्चुअली गुड मूव आ रहा था नाइट सी फोर, तो अब आपको यहाँ पर आप देखोगे कि ब्लैक की वापसी हो जाती है। खैर मैच पे इन्होंने खेल दिया नाइट एफ फोर Abasov ने, और अब Vidit खेलते हैं knight F five with attack in G seven. Abasov जवाब देते हैं क्वीन जी फाइव, और यहाँ पर थ्रेट करते हैं जी टू के लिए, थ्रेट करते हैं नाइट एच थ्री का, बट Vidit जो है बहुत ही पीसफुली एक बेहतरीन चाल खेलते हैं बिशप इंटू जी सेवन, और यहाँ पर Abasov के हाथ से गेम एक्चुअली मैं नाइट एफ फोर के बाद ही आ, हम देखें तो गेम जो है पूरी तरह से नियंत्रण से चला गया था। नाइट एफ फोर, नाइट, और यहाँ पर बिशप जी सेवन आया, रुक ई सिक्स खेला यहाँ पर Abasov ने, थोड़ा और अटैक करने की कोशिश किंग साइड, बट भले ही यहाँ पर क्वीन था, नाइट था, रुक आने की तैयारी थी, लेकिन वाइट बिल्कुल सेफ था, कुछ नहीं हो रहा था बिकॉज ऑफ क्वीन बराबर यहाँ पर डिफेंड कर रहा था। और यहाँ पर Vidit ने गुड मूव खेला एच फोर, और क्वीन जो है प्रॉब्लम ये हो गया कि क्वीन कहाँ पर जाएगा, उसके पास ज़्यादा जगह जो थी नहीं, तो उन्होंने खेला क्वीन एच फाइव, और अब Vidit खेलते हैं जी फोर। ये एक गुड मूव था आइडिया, क्योंकि आप देख सकते हो कि क्वीन पूरी तरह से क्रैम्ड है, क्वीन जाता है जी सिक्स, एंड then Vidit ने चुपचाप खेला क्वीन जी टू, और यहाँ पर आप देखिए कि प्रॉब्लम ये है कि दरअसल ये नाइट कहाँ पर जाएगा। अब फॉर एग्जांपल आप नाइट को मान लीजिए कि आप सोचें कि चलिए मैं नाइट को एच फाइव ले जाता हूँ यहाँ पर, तो आप देखेंगे कि यहाँ पर क्वीन बी एट जो है वो आ रहा हुआ है, तो नाइट जो है वो कहीं पर हट ही नहीं सकता है। और आप इस नाइट को सपोर्ट जो है वो कैसे लगाएंगे, आपके पास जो है किसी भी तरह से सपोर्ट लगाने का ऑप्शन नहीं है। तो यहाँ पर विदित ने जो है मैच जीत लिया। आफ्टर क्वीन एच टू जो है Abasov ने रिजाइन कर दिया। तो हम देखें तो बड़ी आसानी से विदित ने पहले पोजिशनली जो है कन्वर्ट किया, ये जो सी फाइव का आइडिया था उसको न्यूट्रलाइज किया और यहाँ पर सी फोर पहली गुड मूव थी। फिर उसके बाद पोजिशनली पकड़ा तो कभी भी Abasov जो है गेम में नज़र नहीं आया और स्पेशली नाइट एफ फोर के ब्लंडर के बाद तो विदित ने जो है शानदार अंदाज में गेम पूरी तरह से जैसे ना जोरदार अटैक करते हुए क्वीन को फंसा दिया, जी फोर एच फोर सब कर दिया। तो एक बेहतरीन जीत जो है आफ्टर इस गेम में जो है विदित को मिली और बिल्कुल एक तरफा अंदाज में जीत हासिल की। तो विश्व कप के बाद चलिए सही, विदित वैसे भी FIDE Candidate पहुंच चुके हैं और Abasov भी FIDE Candidate जो है पहुंचना उनका तय है, क्योंकि जहां तक संभव है कार्लसन नहीं खेलेंगे FIDE Candidate। तो ऐसे में विश्व कप का जो कोटा है जिसमें Abasov चौथे स्थान पर रहे थे, Abasov पहुंच जाएंगे FIDE Candidate। तो इन दोनों के बीच क्लासिकल मुकाबला जो है एक बार फिर से हमें जो है ज़रूर देखने के लिए मिलेगा FIDE Candidate में, जहां पर डबल राउंड रॉबिन होते हैं, एक बार वाइट से एक बार ब्लैक से, और वहां पर विदित Abasov के खिलाफ कितने अंक बनाएंगे इस सब पर हमारी जो है वो नज़र बनी रहेगी। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए chess base India. Chess base India के लिए मैं niklesh जैन, जय हिंद दोस्तों।